तकलीफ होती है, बहुत तकलीफ होती है, लेकिन ज्यादा दिन तक चलने वाला नहीं है, पाप का घड़ाईं का भरने वाला है, असु तो ये लोग हैं, जो दिखावा करते हैं, मुझे लड़ू खिलाते हैं सैनिकों के, और पीठ में छूरा घूपते हैं, कपील करती हूं, जाती में ना बटे, धरम में ना बटे, सबसे बड़ा धरम है इंसानियत, इंसान बनके जियो, इंसानियत सबसे बड़ा धरम है, देश के सैनिकों के लिए एकी बात कहूंगी, मुझे भातिये सैनिकों पे उपर गर्व है, और मैं गर्व करते हूं कि मैं एक भातिये सैनिक देश सुरक्षित हातों में हैं, सोजाए आँख बंद करके, और मनीपुर में जो हुआ उसको देखके कोई भेंद सोई है क्या, हमें गूल रहा था कि वो हाथ जो छू रहा था उसके योनी को, वो हमारी योनी तक पहुच रहा था, दिल रू रहा था कि उस हाथ को काट के फे पद्धान मंत्री जी अपने लिए आठ जार क्रोड का जहाज खरीद सकते हैं, लेकिन देश के सैनिक, अगर उनसे जहाज मांगते हैं कि उनको खतरा है रोड चे जाने से, तो पुल्वामा जैसी घटना करने पे मजबूर किया जाता है सैनिकों को, मुझे दुख इस बात क जो हमारे नेशनल चैनल हैं, वो सब के सब अपना जमीर बेच चुके हैं, मैं उनसे पूछना चाहते हूं, मोदी जी सदाक कुर्शी पे नहीं रहने वाले, जिस दिन वो कुर्शी से चले जाएंगे, क्या तुमें लगता है तुम चैनल ढंग से चला पाओगे, आज जनता भूखी मर रही है, बेरोजगारी इतनी चरम पे है, भूख मरी इतनी चरम पे है, महिलाओं को नंगा करके घुमाया जा रहा है, और हमारे चैनल बेचे लोग अपना जमीर बेच के मूँ बंद करके बेचे हुए हैं, जब इस देश का उलेक्शन हुआ था 2014 में, हम बहुत हुए थे, और कि हमारे देश को एक बहुत अच्छा परधान मंतरी मिलने जा रहा है, हमारे साथ उस ताइम भी बहुत बड़ा दोखा किया, हम चेहरा देख रहे थे मोदी जी का, और कि देश को ये चलाएंगे, इनकी बच्ची ची बाते सुनके हम बहुत खुश हुए थे है कि हमारे देश का बहुत बला होने वाला, लेकिन पूरे देश के साथ इतना बड़ा दोखा होगा, ये हमने नहीं सोचा था, चेहरा परधान मंतरी मोदी जी का दिखाया गया, और देश को चला रहा है, अडानी, अंबानी, जिनकों हम जानते भी नहीं थे चेहरे से, जो कंजोरे के कारण हुआ, इंटेलिजेंट्स क्या कान और आँखे बंद करके सोया हुआ था, अगर वो इमांदारी से अपना काम नहीं कर रहा था, तो सरकार क्या कर रही थी, और अगर इंटेलिजेंट्स ने अपनी रिपोर्ट दे थी, तो वो किसको दे थी, और उसके आगा ज़ग च olmayां कि और लूस्तु आपकों इम्हार्म की। खर में खुब सारे लोगों का आना जाना सुबह से शाम तक लाई लगी रहती है लेकिन उसके बाद उस विद्वा को अपना जिल्गी कैसे बसर करती है किस तरह अपने बच्चों को पढ़ाती है यह देखने वाला कोई नहीं होता उस बहन को विद्वा को अपनी पेंशन ला भी मीटिंग हुई लेकिन हमेशा वादा किया जाता है कि हां हम सब यह किया जाएगा लेकिन ना कोई विद्वा की सुनने वाला है ना कोई जवानों की सुनने वाला है और जवान विद्वा की बात मैं इसलिए कर रही हूं मैंने उन वीर नारियों को बहुत नजदीक से द होंगी मैंने 810 दिन रिले हंगर स्ट्राइब किया था एर टाइम खाना खाती थी 24 गंटे में सुभई से शाम तक सिरफ प्लेन पानी पीती थी और उसके बाद 11 दिन तक मैंने आमरन अंसन किया था और वहां पर बैठी थी तो माँबाब की कसम का के बैठी थी किसान की बैटी हो उस ठाने की महिला अश्य चो कहते हैं कितने चक्कर काटोगी चोड़ो ऐसे तो धंकिया मिलती रहती हैं मैंने का जितने भी चक्कर काटने पढ़ें जिसने मुझे बलातकार की धंकी दी मैं उसको जेल भेज के रहूंगी आप यकीन मानेंगे 14 महिने बाद मेरी F.I.R. द पाएं कि वो इनसान कौन था जेक आर्मी ऑफिसर की पतनी को बलातकार की धंकी दे रहा था देश तुरक्षित आथों में हैं सोजा यह आंक बंद करके अर्य मनीपुर में जो हुआ उसको देखके कोई भेंद सोई है क्या हमें गुल रहा था कि वो हाथ जो तू रहा था थ कर दू जो है ऊसकी पतनी को बिन नंगा करके आने को हमाया फिर कहते हैं कि मौद यह पर ममकीन है शर्म आनी चाहिए जिसंदा कि शर्तिवां को गषटा गया हो चाहिए जिंदा किसान के ओपर गाड़ियाँ चड़ा दी गई हो तकलीफ होती है बहुत तकलीफ होती है लेकिन ज्यादा दिन तक चलने वाला नहीं है पाफ का घड़ाएं का भरने वाला है आप सबसे एक अपील करती हूँ जाती में ना बटे धरम में ना बटे सबसे बड़ा धरम है इंसानियत इंसान बन के जियो इंसानियत सबसे बड़ा देश के सहनिकों के लिए एकी बात कराऊंगी मुझे भारतिय सहनिकों पे उपर गर्व है और मैं गरब करते हूं कि मैं भारतिय सहनिकी पत्नी हूं और एक किसान की बेटी हुँ अत्याचार नास हो जितना अत्याचार सोग उतना जड़ दबाया जाएगा पुल्वमा में जो तकलिफों से गुजरना पड़ता है हमारा समाज उस वीदूआ को असुब मानता है मैं देश की मातर सकती से अपील करते हूं वीदूआं का ऐसे त्रिसकार ना करो उन्हें अपने सुहा को देश के लिए दिया है अरे वो असुब कैसे हो सकती है उसने अपना सिंदूर कुर अगर यह सच्चे होते तो आज तक पुल्वामा के उपर कमेटी क्यों नहीं बनाई अगर बनाई है तो उसमें कौन-कौन सदैसे हैं और वो जांस कहां तक पहुंची पूचता है भारत परधान मंतरी जी से और परधान मंतरी जी कब तक भागो के देश के सवालों से इन के इसका बच्चा बच्चा जग चुका है परधान मंतरी जी से सवाल पूचेगा और आज नहीं तो कल परधान मंतरी जी को देना होगा जबाब देना होगा जै जवान जै किसां